कर दो कर दो किसम का होने वालार पाई जी हाँ गाइस हम लोग आज बनाने वाले वी वोइस को जो की नौर्थिस्ट आसाम के सबसे पॉपुलर ब्लोगर में से एक तो वीडियो शुरू करते हैं और साथ में वीवोइस के बारे में भी कुछ बात करते हैं वीवोइस का स्केचश बनाने का सबसे पहला रिजन यह है कि इसका वीडियो का मैं बहुत वड़ा फैन हूं मतलब इसका हर एक वीडियो हर एक चीज मतलब इतना एनरजी इसके पास है का इसमें क्या बोलू बहुत जादा अच्छा लगा है आई होब आप लोग भी जानते होंगे वीवोइस को और जितना मुझे पता है जितना मैंने सुना है वीवोइस का रियल नेम जो है आइधिंक संजेई बोरो है जो कि हमारे आसाम के बाकसा डिस्ट्रिक्स से यह बिलोंग करता है कि मैं 100% तो शोर नहीं हूं लेकिन मुझे जितना मतलब पता चला है त रही बाद भी वोइस की का सबसे बड़ा रिजन जो यह इतना पॉपुलर इतना फैमस हुआ है वह है इस बंदे का मतलब वीडियो हर एक वीडियो आप लोग खुद देखना यह कंटेंट के पीछे नहीं भागता है कंटेंट इसके पीछे भागती है क्या ही बोलो हर एक य हुद्धा रहता है लेकिन यह एक एसा बंद एक लोता ऐसा बंदा है जो मतलब कंटेंट की जरुरत ही नहीं पर आप ऐसे फिले जगा में भी इसको छोड़ दो और बोलो कि तुम यहां पर एक वीडियो बना आर्राम से आग बंद करके बना देगा यह एक बंदा और वहां अगर आप मेरा यह वीडियो देख रहे हो तो मैं मैं दब दिल से बोला मैं तुम्हारा बहुत बड़ा फैन हूं और आप लोग सोच रहे होंगे इतना बड़ा फेमस यूटीवर है और उसका अच्छा फोटो नहीं में लगया यही तुम बना रहे हो तो उसका यह रीजन ह यह जो बंदा है, यह एकदम क्रेजी है तो एकदम पागल बंदा यह मतलब कभी इसको शांत देखा ही नहीं है हर टाइम फे पागल बंती करता है। मतलब कुछ भी करता है तो वही रिजन है मैं यह फोटो चूस किया क्योंकि इस फोटो में उसका क्रेजिनेस दिखाई देता है मैंने हर एक फोटो देखा इसका इंस्टरग्राम पे फिर मैंने डिसाइड क्या नहीं यही आइटिंक उसको उसका जो पूरा करेक्टर है उसको मतलब डस्क्राइब करता है उसका पेस उसका बॉडी लिंग इस बताब वही रिजन है मैंने यह फोटो चूस किया कि बनाने के लिए आई हो कैसा आप लोग को भी अच्छा लगेगा अगर आप लोग इस बीबोई को नहीं जानते हो तो यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते अप लोग देखो आई हो मतलब मैं बोल रहा हूं 100% शोट कि आप लोग को भी बहुत बहुत सादा पसंद आएगा यह अगर कभी मोका मिले ना तो मैं पक्का यह जो स्केच है उसको गिफ्ट करने वाला हो तो गाइस हो आप लोग को कैसा लगा बीबोई का स्केच और सब्सक्राइब कर देना